शिवाय। प्रिय दर्शकों, मकर लग्न में हमने सूर्य, चंद्रमा, मंगल और बुध के फल को देखा। अब इस वीडियो में हम लोग गुरु के फल को अर्थात Jupiter के फल को लग्न से लेके चौथे भाव में स्थित होने को समझेंगे। तो गुरु के फलादेश को समझने के लिए सर्वप्रथम हमारे दिमाग में गुरु के नैसर्गिक कारकत्वों का जो है याद आ जाना चाहिए। उसके बाद से यह देखना चाहिए कि गुरु स्वामित्व तो किसका रखते हैं। तो गुरु स्वामित्व रखते हैं आपके द्वादश भाव का, जो इनकी मूल त्रिकोण राशि है, और दूसरा ये पराक्रम भाव का स्वामित्व रखते हैं जो इनकी साधारण राशि है। दूसरी चीज़ ये है कि गुरु सर्वाधिक नैसर्गिक शुभ ग्रह हैं। लग्नेश शनि से इनका सम संबंध है, न शत्रु हैं न मित्र हैं, सम संबंध है। गुरु के सभी कारकत्व जो जिसमें सर्वप्रथम और सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है, ज्ञान का कारक है, गुरु का कारक है, इसलिए तो गुरु नाम ही पड़ गया इनका। मूल तो नाम बृहस्पति इनका है ग्रहों में, परंतु इनका जो कारकत्व में सबसे प्रधान कारकत्व है वो गुरु का है, विचारों का है, तो इसीलिए इन्हें गुरु भी हम कहते हैं। जीवन में जो कुछ भी बड़ा बनना हो, बगैर गुरु के आशीष और गुरु के आदर और गुरु की कृपा से हम नहीं बन सकते हैं। और हम जानते हैं कि कुंडली में सर्वाधिक पांच भावों के ये अस्थायी कारक हैं, अर्थात धन देने के अस्थायी कारकत्व इनके पास हैं, विचार के, संतान के अस्थायी कारकत्व इनके पास हैं, भाग्योदय के कारकत्व इनके पास हैं, धर्म का अस्थायी कारकत्व इनके पास है और आय का अस्थायी कारकत्व इनके पास है। और ज्ञान नहीं तो कर्म कैसा, इसीलिए शुभ कर्मों के भी कारकत्व अस्थायी रूप से गुरु के ही पास आ जाता है। शरीर में फैट के कारक गुरु बनते हैं। इतने सारे मुख्य कारकत्व हैं और भी बहुत सारे इनके कारकत्व हैं, तो वो हम कारकत्वों वाली वीडियो में Learn Astrology वाले में ये अलग से वीडियो होगी, उसको आप देखेंगे। और भी प्लेलिस्ट है, मन पर संशयनाशक वीडियो चर्चा है, राशिफल है, लग्नानुसार ग्रहों में शुभ रत्न ग्रह है, कुछ रत्नों के बारे में भी चर्चा है, तो उन्हें खोलेंगे, डिस्क्रिप्शन में है, ऊपर आई बटन है, वहाँ लिंक मिल जाएगा। पहली बार आए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबा दें। अब गुरु को लग्न में स्थित करते हैं और तब समझते हैं कि कैसा फल करेंगे गुरु। तो गुरु यहाँ नीच के हो गए, साथ में ये दो अशुभ भावों के स्वामी होकर के यहाँ गए, तो तुरंत कंफ्यूजन अराइज होगा कि अब क्या करें। गुरु यहाँ दिग्बली भी होते हैं, इसको समझें, अथवा दुस्थान भावों के स्वामी, अशुभ भावों के स्वामी जिस भाव में जाते हैं उस भाव को बिगाड़ते हैं, इसको समझें। पुनः देखिए सूत्र आ जाएगा कि गुरु पाप प्रभाव में हो तो स्थान हानि करते हैं, स्थान हानि करूत जीवे पाप प्रभावे, तो यहाँ पे वो भी सूत्र लग जाएगा। गुरु नीच राशि में है और पाप प्रभाव में तो हो ही गए, नीच हो गए तो पापी ग्रह के रूप में हो गए, और स्वामित्व तो इनको द्वादश भाव और तृतीय भाव का है, परम पापी ग्रह मकर लग्न में ये हो गए। तो अब ये इतनी सारी बातें आकर के कन्फ्यूजन दिमाग में आ जाएंगी और इन सभी सभी बातों को ध्यान में रखते हुए कन्फ्यूजन में नहीं पड़ना है। तो क्या फल करेंगे? यहाँ ये दिग्बल प्राप्त करते हैं और दिग्बल सोलह प्रतिशत हिस्सा होता है, इसीलिए दिशा बल प्राप्त हो जाने के कारण केंद्र का भी बल प्राप्त हो जाएगा इनको। षडबल में थोड़ा सा दो चार अच्छे वर्गों में और अच्छे स्थानों में चले गए तो गुरु यहाँ काफ़ी बलवान हो जाएंगे और नीच राशि में रहते हुए भी यह विचारवान बनाएंगे, अच्छी विद्या भी देंगे, संतान प्राप्ति भी कराएंगे, वैवाहिक जीवन भी सुखमय रखेंगे, साझेदारों से भी अच्छे बनेंगे, यात्राएं धार्मिक भी हो सकती हैं, धार्मिक भी बनाएंगे, गुरुओं का सम्मान करने वाला बनाएंगे, पिता से सही अच्छे संबंध रखने वाला बनाएंगे। तो इस प्रकार से ये गुरु शुभ फल अधिक देंगे। अशुभ फल यदि शनि भी पीड़ित हो गया कहीं से और गुरु का नीच भंग नहीं हुआ तो थोड़ा सा निर्णय लेने की परेशानी हो सकती है, अतिशय मोटापा हो सकता है अथवा कृशकाय व्यक्ति हो सकता है यहाँ पे। तो ये थोड़ी सी इनकी निगेटिविटी रह सकती है, या तो बहुत मोटा हो जाए या बहुत पतला हो जाए। वो भी यदि नवांश में जाकर के गुरु उच्च हो गए, पाँच डिग्री पे पर, परम नीच के हो जाते हैं, तो आगे चले गए उन्नीस बीस अंश के हो गए तो नवमांश में जाकर के अपनी राशि में जा सकते हैं, उच्च नवांश में जा सकते हैं, तो वैसे भी नीचत्व भंग हो जाता है। नीचत्व भंग की अलग से वीडियो है, इसको देख लेंगे। तो बहरहाल ये गुरु अधिकतर अच्छा ही फल करेंगे। अपनी दशाओं में अब कैसा फल करेंगे, अब ये गुरु वक्री हो जाए तो कैसा फल करेंगे। तो अब दो तरह की व्याख्याएं आपको सुनने को मिल गई, एक तो नीच भी हो गया, दूसरा वक्री हो गया। अब तो ये बंटा धार करेगा। जी नहीं जनाब, वक्री हो जाने से इसके शुभ फलों में और अधिक वृद्धि हो जाएगी, क्योंकि इसको और बल प्राप्त हो जाएगा वक्रत्व का। और फल दीपिका में आता है कि यदि गुरु लग्न में हो अकेले और वक्री हो जाए, यद्यपि वह नीच का भी हो, तो भी ये एक बहुत बड़ा राजयोग है। वो इसलिए कि गुरु बलवान हो जाएगा और लग्न को संभाल लेगा, पंचम भाव को संभाल लेगा और साथ में नवम भाव को संभाल लेगा, सातवीं दृष्टि से सप्तम को संभाल लेगा, चौथी दृष्टि जो इनकी त्रिपाद, द्विपाद और प्रथम पाद दृष्टियां हैं तो कुछ हद तक केंद्रों को, इन केंद्रों को भी संभाल लेगा। तो इसीलिए ये लाखों दोषों को जो समन करने वाला सूत्र होता है वो अप्लाई हो जाएगा। तो गुरु का वक्री हो जाना और अच्छा है।
अब चलते हैं, गुरु को इस भाव में स्थित कर देते हैं दूसरे भाव में। दूसरे भाव में गुरु अच्छी हो जाए तो चेहरा सुंदर होगा, यहाँ पे भी चेहरा ठीक ठाक होगा, पत्नी भी यानी जीवन साथी भी जातक को सुंदर प्राप्त होगा। अब द्वितीय भाव में गुरु आएगा तो सर्वप्रथम तो कुटुंबों का सुख, यहाँ भी ये कहेंगे कि पाप राशि में ही है, शनिदेव की राशि में है, द्वादशी होकर के यहाँ पे आए, जिसका फल होगा कि धन संचय करने में परेशानी होगी, कारक भावना साय का सूत्र लग सकता है, स्थान हानि करोति जीव यह भी लग सकता है। तो यहाँ से इनकी दृष्टियाँ पड़ जाएंगी यहाँ पे छठे भाव पे, तो रोग रिपु ऋण जो है ये रहेंगे जातक के जीवन में। अष्टम भाव पे दृष्टि है तो जातक मोटे शरीर का हो सकता है, स्थूल काय शरीर, क्योंकि गुरु मोटापा नामक रोग देते हैं, तो ऐसे जातक को चर्बी अधिक हो सकती है, ऐसे जातक को पेट की बीमारी हो सकती है, क्योंकि इंसुलिन आदि की जो है वो पेट यहाँ से ऊपर नाभि से ऊपर का हिस्सा गुरुदेव के अंतर्गत ही आता है, पंचम भाव के कारकत्व है, इसीलिए परेशानियाँ बढ़ सकती हैं पेट आदि की। और अच्छा पद प्राप्त कर सकता है क्योंकि वाणी अच्छी होगी, मीठी वाणी होगी, चेहरा भी खूबसूरत होगा, ठीक ठाक होगा। तो भाई बहनों से थोड़ा सा खटपट होगी, ये भी हो सकती है। कुटुंबों के सुख मिलेंगे जातक को सामान्यतया। और जातक यदि शुक्र बुध और शनि ठीक ठाक रहे तो धन संग्रह करने में विशेष परेशानी नहीं होगी, लेकिन यदि शनि भी अच्छी स्थिति में नहीं है तब जातक को धन संचय करने में परेशानी होगी। ये गुरु बकरी हो जाए तो धन की हानि और विशेष करके कर कह सकते हैं, तो रिजल्ट और भी बुरा कह सकते हैं। तीसरे भाव में गुरु को स्थित कर देते हैं और तब देखते हैं कि क्या फल प्राप्त होगा। तो अब ये गुरु स्वराशि के हो गए और स्वराशि का जब ग्रह और ये यहाँ पे एक दो तीन चार यानी विदेशों से सुख भी प्राप्त होगा, विदेश से लाभ प्राप्त होगा, ऐसी स्थिति बन सकती है। इनकी दृष्टियाँ देखिए, यहाँ से सप्तम भाव पे पड़ेगी और यहाँ से लाभ भाव पे पड़ेगी, तो आय के कई स्रोत हो सकते हैं, आय के निरंतर स्रोत हो सकते हैं, अर्थात जातक नौकरी वोकरी करेगा अथवा प्राइवेट जॉब में है तो बहुत बड़े पद पे जा सकता है, मैनेजर वगैरह हो सकता है, या आईटी सेक्टर में काम कर सकता है, जहाँ जहाँ एक जॉब गई तो दूसरी जॉब मिलती रहती है। तो आय के निरंतर स्रोत रहेंगे और कई स्रोत रहेंगे, भाग भाग्योदय भी होता रहेगा, पिता से अच्छे संबंध भी रहेंगे, जातक बहुत पराक्रमी होगा, जातक बहुत बलवान भी होगा, और जिसका पराक्रम बहुत उत्तम हो, बहुत बल हो, तो भी वह धन कमा ही लेता है। और गुरु पराक्रम दिखाएंगे तो अपने ज्ञान का पराक्रम दिखाएंगे, तो गुरु के नैसर्गिक कारकत्व भी काफ़ी अच्छे होंगे। तो जातक काफ़ी ज्ञानवान होगा, विचारवान होगा, भाग्यवान होगा, धनवान होगा, निरंतर लाभ भी प्राप्त करता रहेगा और संतान सुख भी जातक को अच्छी मात्रा में प्राप्त होंगे। जातक धार्मिक भी होगा। चौथे भाव में गुरु को स्थित कर देते हैं और तब देखते हैं कि क्या स्थिति बनती है। गुरु को यहाँ बकरी कर देते हैं तो और शुभ फलों में और वृद्धि ही कहेंगे, कोई भी निगेटिव निगेटिव स्थिति नहीं आएगी, अर्थात बकरी गुरु का रिजल्ट और अच्छा। अब यहाँ पे आते हैं और गुरु चौथे भाव में हैं, मेष राशि के हैं, इनकी मित्र राशि बनती है, मंगलदेव इनके मित्र ही हैं। तो यहाँ पे एक ऐसा, इस भाव से ये पंचम है, इस भाव से ये दूसरे हैं, अर्थात पराक्रम से धन आएगा। पराक्रम करेंगे तो भूमि भवन वाहन का भी सुख प्राप्त होगा और जातक उच्च पदवी को प्राप्त करेगा, जातक सुखी जीवन व्यतीत करेगा, जातक आध्यात्मिक भी होगा, ज्योतिष, दर्शन, अध्यात्म, योग आदि विद्याओं में पारंगत होगा। जातक इंट्यूशन पावर बहुत बढ़ चढ़ के होगा, जातक को माता का सुख मिलेगा। अब द्वादश भाव में स्थित हैं, द्वादशी आकर के यहाँ स्थित है, तो इसका फल क्या करेंगे? इसका कुछ न कुछ स्थान हानि करो, दृष्टियों से तो हानि नहीं है, लेकिन जहाँ बैठेंगे वहाँ थोड़ी बहुत परेशानी, तो किसको, माता को हो सकता है कि कुछ रोग हो जाए, कुछ परेशानी हो सकती है। और दूसरी चीज़ है कि भूमि भवन वाहन खरीदने जाते हैं तो वहाँ पे हो सकता है व्यय आदि की अधिकता हो। ये द्वादशेश का चौथे भाव में स्थित होने का ये फल है, लेकिन दृष्टियों से लाभ ही लाभ, अर्थात विदेश जाएंगे तो लाभ होगा क्या? निश्चित तौर पे विदेश जाकर के लाभ होगा और वहाँ सुखी जीवन भी जिएंगे। विदेशों से भी लाभ प्राप्ति की उम्मीद रहेगी, सम्मान भी प्राप्त होगा। राजनीति में है तो जनता का क्षेत्र भी प्राप्त होगा और चूँकि गुरु केंद्र में है तो संतान आदि के भी सुख गुरु अवश्य दिलाएंगे यदि इनकी दशा और अंतर्दशा रहती हो तो। गुरु महिलाओं की कुंडली में कारक बन जाते हैं सप्तम भाव के, अर्थात दाम्पत्य के भी, तो उत्तम जीवन साथी मिलेगा महिलाओं को जिसके केंद्र में गुरु हैं, और गृहस्थ जीवन भी सुखमय रहेगा। लाभ की भी निरं लाभ की भी कुछ न कुछ अच्छी स्थिति रहेगी। भूमि भवन वाहन भी प्राप्त करेंगे, थोड़ा सा संघर्ष के बाद प्राप्त करेंगे। क्योंकि ये द्वादश और तृतीय हैं, इसलिए कहेंगे कि थोड़े से संघर्ष के बाद भूमि भवन वाहन वाहन की प्राप्ति होगी। और हो सकता है कि पैतृक संपत्ति वगैरह मिले, उसमें कुछ विवाद हो तो कोर्ट केस कचहरी आदि कर और करके और पुनः वो प्राप्त हो जाए, इस तरह की स्थितियाँ बन सकती हैं। तो ये गुरु भी अच्छे ही रिजल्ट करेंगे। बकरी हो जाते हैं तो इनके शुभ फलों में और वृद्धि हो जाएगी, क्योंकि ये और अधिक बलवान हो जाएंगे और पुनः वह सूत्र लग जाएगा कि ये लाखों दोषों का या हजारों दोषों का अकेले ही संबंध करने वाले हो जाते हैं, क्योंकि नैसर्गिक शुभता जो है ना, ये ज़्यादा महत्वपूर्ण रखती है। इनकी दृष्टियों में अमृत होता है, तो इसलिए थोड़ी बहुत दिक्कत यहाँ माता और भूमि को हो सकती है। और भूमि भवन वाहन तो प्राप्त करेंगे ही करेंगे, उसके कारण माता से बहस हो जाए ये अलग बात है। माता के धन खर्चे हो सकते हैं, इसलिए बहस हो सकती है। तो यही द्वादशेश होने का दोष थोड़ा सा लगेगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद, अगली वीडियो मिलते हैं।